कैसे हो आप सभी? स्वागत है आप सभी का volcano ias के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर की, तो ये लेक्चर हमारा डेली क्विज का डिस्कशन लेक्चर है, जिसके अंदर हम डेली क्विज के जो क्वेश्चंस आपको देते हैं उनकी यहाँ पे प्रैक्टिस की जाती है। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इन क्वेश्चंस की, तो इन क्वेश्चंस के अंदर में जो स्टैटिक पार्ट है, इसके अलावा जो करंट अफेयर का पार्ट है, उन दोनों को यहाँ पे ऐड किया जाता है। हो सकता है कि कोई दिन जो क्विज है वो स्टैटिक पार्ट से रिलेटेड हो, किसी दिन जो क्विज है वो करंट अफेयर से ओरिएंटेड हो, तो यहाँ पे दोनों को आपको मिक्स मिलता है। इसी जो डेली क्विज के थ्रू आप कंटिन्यू जो डेली आपको 5 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होती है, 5 क्वेश्चंस आप इसके थ्रू प्रैक्टिस करते हो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कंटिन्यू कनेक्टेड रहिए आप इसके थ्रू, और जो भी इन्फॉर्मेशन मिलती है उसको नोट डाउन कीजिए और उसका कंटिन्यू रिवीजन कीजिए, क्योंकि आप रिवाइज करोगे तो आपके इसके थ्रू काफ़ी सारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपके क्लियर होंगे। तो समय ना वेस्ट करते हुए आज का जो डिस्कशन है उसको स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम बात करें फर्स्ट क्वेश्चन की, तो first question is about the surrogacy. Students, अभी रिसेंटली तमिलनाडु के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं, वहाँ जो सदर्न इंडिया से जो वहाँ की जो फिल्म इंडस्ट्री है उससे रिलेटेड कोई पर्सनस हैं, तो उनसे रिलेटेड कोई कमेंट किया था सरोगेसी से रिलेटेड, तो इस वजह से ये टॉपिक है न्यूज़ के अंदर में था। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम बात करें सरोगेसी की इंडिया के अंदर में, तो यहाँ बोला गया है कि इंडिया के अंदर जो सभी तरीके की जो सरोगेसी होती है उसको बैन किया गया है। तो स्टूडेंट्स, हमें पता है कि सरोगेसी दो तरीके से प्रैक्टिस की जाती है। एक सरोगेसी होती है commercial surrogacy. Commercial surrogacy means the पैसे दे के किसी से आप मतलब अपना बच्चा को जो वोम के अंदर जो जिस तरीके से उसको डेवलप होता है उसका किसी वोम के अंदर में उसका डेवलप करना, तो वो commercial surrogacy completely monetary basis पे होती है। तो मॉनिटरी बेसिस पे वो होने की वजह से, और इंडिया कम्प्लीटली वोम कैपिटल के रूप में एक डेवलप हो गया था। इंडिया में यहाँ पे जो कॉमर्शियल सरोगेसी जब से अलाउ की गई उसके बाद में जो बहुत सारे नेशंस से लोग इंडिया में आने लगे और हमारे यहाँ पे जो पुअर लोग हैं उनको वो उस तरीके से हरास करने लगी। तो इसकी वजह से जो कॉमर्शियल सरोगेसी है उसको बैन कर दिया गया इंडिया के अंदर में 2015 के समय में। तो स्टूडेंट्स, जो सरोगेसी जो इंडिया के अंदर बैन है वो है कॉमर्शियल सरोगेसी। तो सभी टाइप की जो सरोगेसी हैं वो बैन नहीं है। सेकेंड टाइप की जो सरोगेसी होती है वो होती है एल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी। एल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी क्या होती है स्टूडेंट्स? एल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी के अंदर में बेसिकली यहाँ मॉनिटरी सपोर्ट नहीं होता है जो सरोगेट मदर को, जो इंटेंडिंग कपल्स हैं जिनके बच्चे को उस मदर के द्वारा पाला जा रहा है, तो उनके द्वारा यहाँ पे बेसिकली हम बात करें कि जो मॉनेटरी सपोर्ट है वो नहीं होता है। इसके अलावा वह उसके जो मेडिकल एक्सपेंसेस हैं, जो इंश्योरेंस का पैसा है वो इंटेंडिंग कपल के द्वारा अफोर्ड किया जाएगा। तो दो टाइप की सरोगेसी होती हैं, एक होती है कॉमर्शियल, कॉमर्शियल के अंदर completely monetary, second is altruistic. Altruistic के अंदर जो सरोगेट मदर होती है वो इंटेंडिंग कपल्स की समहाउ नोन है या क्लोज रिलेटिव के रूप में हुआ करती है। तो यहाँ पे सभी टाइप की सरोगेसी को बैन नहीं किया गया है। एल्ट्रिस्टिक सरोगेसी स्टिल अलाउ है IVF technology के द्वारा। कुछ ऐसे इंटेंडिंग कपल्स जिनके जो इनफर्टाइल हैं, जिनकी इनफर्टिलिटी है जो प्रूव हो चुकी है after the 5 years after the marriage, वो लोग अगर उनको सर्टिफिकेट है कि ये लोग इनफर्टाइल हैं, दोनों कपल्स के अंदर इसमें कोई भी एक पर्सन अगर इनफर्टाइल है तो वो सरोगेसी के थ्रू जा सकते हैं। Altruistic surrogacy, commercial surrogacy completely ban है। यहाँ पे बोला गया कि surrogacy was allowed in India since independence. Student 2002 के अंदर में ये अलाउ किया गया था, बट इंडिया में इसका जो इस तरीके से मिसयूज होने लगा, मिसयूज होने की वजह से फिर इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो कॉमर्शियल सरोगेसी है उसको बैन किया गया। तो यहाँ पे डी आंसर होगा, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट हैं, कोई भी यहाँ पे करेक्ट नहीं है सरोगेसी से रिलेटेड। स्टूडेंट सरोगेसी से रिलेटेड एक शॉर्ट वीडियो भी हमने अभी रिसेंटली अपलोड किया है, आप उसको भी देख सकते हो। जो सरोगेसी से रिलेटेड जो भी प्रोविज़न है, जो 2021 के अंदर जो अमेंडमेंट के थ्रू जो प्रोविज़न ऐड किए गए, तो उन सब के बारे में वहाँ पे बात की गई है। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, next question is about the pencil portal से रिलेटेड है। स्टूडेंट्स पेंसिल पोर्टल है उसकी फुल फॉर्म ये है कि platform for the effective enforcement of the no child labour, कि चाइल्ड की जो बाल मजदूरी की जाती है, जो बच्चों को मजदूरी के अंदर लगा दिया जाता है, तो उसको यहाँ पे रोकना है। नो चाइल्ड लेबर से रिलेटेड है पेंसिल पोर्टल। स्टूडेंट्स आपको पता होगा बच्चों को ऐसी बहुत सारी इंडस्ट्री हैं जिनके अंदर में यूज़ किया जाता है। एक तो आप देखिए कि अगर चाइल्ड को आप लगा रहे हो तो उसको जो एडल्ट जो वेज वर्कर है उसके इक्वल आप मनी पे नहीं करोगे, मनी का जो पेमेंट है वो लो अमाउंट में करोगे। सेकंड आप देखिए कि इनको ऐसी इंडस्ट्रीज़ के अंदर लगाया जाता है जहाँ इनका मैक्सिमम यूज किया जा सके, जैसे फायर क्रैकर की जो इंडस्ट्री है उसके अंदर में इनको लगाया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें जो तेंदू पत्ता है जिसके अंदर जो इंडियन सिगरेट जिसे बोलते हैं, जो बीड़ी जहाँ बनाई जाती है तेंदू पत्ता से, तो वहाँ पे जो चिल्ड्रंस हैं उनका यहाँ पे चाइल्ड लेबर के अंदर लगाया जाता है। तो पेंसिल पोर्टल है बेसिकली नो चाइल्ड लेबर से रिलेटेड है कि बाल मजदूरी है उसको रोकना है। आप देखिए कि इंडिया के द्वारा कुछ ऐसे कन्वेंशंस हैं जो ILO के कन्वेंशन है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है जिसका फाउंडिंग मेंबर था इंडिया, 1919 के अंदर ये बना था।
इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर था आईएलओ का। तो आईएलओ के कुछ कन्वेंशन हैं जिसके अंदर में 6 कन्वेंशन इंडिया ने साइन किए हैं, आउट ऑफ the 8 convention हैं ये इंडिया ने साइन किए हैं। अभी रिसेंटली जो चाइल्ड लेबर से रिलेटेड कुछ कन्वेंशन हैं वो इंडिया ने रेटिफाई किए हैं। 138 कन्वेंशन नंबर 138 एंड 182, ये दो कन्वेंशन है जिसको इंडिया ने अभी रिसेंटली रेटिफाई किया है, जो आईएलओ के कन्वेंशन है। इससे रिलेटेड 2018 के अंदर प्रीलिम्स के अंदर क्वेश्चन पूछ लिया गया था कि 138 कन्वेंशन और 182 कन्वेंशन जो न्यूज़ के अंदर हैं किस चीज़ से रिलेटेड हैं। तो स्टूडेंट्स ये pencil portal is for the no child labour से रिलेटेड है। अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो next question is about the folk painting से रिलेटेड है और यहाँ पे पूछा गया है कि ये कौन से स्टेट है उससे एसोसिएटेड है। सबसे पहले हम बात करें कलमकारी पेंटिंग। कलमकारी पेंटिंग का हमें पता है स्टूडेंट्स कि ये जो पेंटिंग है बेसिकली ये आंध्र प्रदेश का जो रीजन है वहाँ से ये एसोसिएटेड है। इसको जीआई टैग भी मिला हुआ है। बनी ठनी की जो पेंटिंग है वो राजस्थान की जो किशनगढ़ स्टाइल एक पेंटिंग है। किशनगढ़ एक जगह है राजस्थान के अंदर में, अजमेर नाम का जो शहर है जहाँ ख्वाजा मोइनुद्दीन की चिश्ती की दरगाह है, 2.5 दिन का झोंपड़ा है, इसके अलावा अन्ना सागर लेक है। तो वहाँ पे हमको एक जगह है अजमेर के पास ही किशनगढ़। किशनगढ़ वो जगह है जहाँ पे मार्बल जो है, मार्बल इंडस्ट्री काफ़ी अच्छे वे में वहाँ डेवलप हुई है। तो बनी ठनी जो पेंटिंग है वो वहाँ पे बनाई गई थी। किशनगढ़ स्कूल ऑफ पेंटिंग के अंदर इसको काउंट किया जाता है, तो राजस्थान से बिलोंग करती है। मंजूषा पेंटिंग की अगर हम बात करें जिसको अंगिका आर्ट भी बोला जाता है, ये भागलपुर बिहार के अंदर बनाई जाती है मंजूषा पेंटिंग। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जो बेसिकली इंटरचेंज किया गया है इन दोनों को, तो ओनली वन पेयर है जो करेक्टली मैच है पेंटिंग से रिलेटेड। जो बनी ठनी पेंटिंग है तो वन पेयर होगा, तो ए आंसर यहाँ पे होगा। स्टूडेंट्स ये जो पेंटिंग्स हैं कौन से स्टेट से कौन सी पेंटिंग बिलोंग करती है, फोक पेंटिंग जो हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं हमारे यूपीएससी के एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। आप देखिए कि जो कलमकारी पेंटिंग है इससे रिलेटेड एक बार यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा था। तो इस तरीके से जो पेंटिंग है जैसे पटवा पेंटिंग है, पटवा पेंटिंग कहाँ पे प्रैक्टिस की जाती है आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा और भी बहुत तरीके की पेंटिंग है। आप देखिए कि एक बार यूपीएससी ने 2019 के समय में एक क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा था कि कौन जो पीपल है जिनके द्वारा जो मुग़ल एरा के समय में जो पेंटिंग उनके मैक्सिमा के अंदर पहुंची थी मुग़ल एरा के समय में, तो उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे ए आंसर होगा कि एक ही पेयर है जो करेक्टली मैच है।
स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, next question is about the Swachh Survekshan से रिलेटेड है। स्टूडेंट्स, स्वच्छ सर्वेक्षण जो है एक एनुअल एक्सरसाइज है, एनुअल सर्वे है जिसको कंडक्ट किया जाता है ministry of housing and urban affair के द्वारा। स्वच्छ भारत को यहाँ पे बेसिकली कौन से सिटी हैं जहाँ पे अच्छे से इम्प्लीमेंट हुआ है, तो स्वच्छ सर्वेक्षण जो है वो जो हमारा अर्बन एरिया से रिलेटेड है, एक रूरल का भी यहाँ सैनिटेशन सर्वे है, रूरल का भी स्वच्छ सर्वेक्षण निकलता है, तो उसके बारे में भी हमें पता होना चाहिए कि वो रूरल एरिया से रिलेटेड है। तो यहाँ पे जो अर्बन एरिया से रिलेटेड है स्वच्छ सर्वेक्षण, इसको यहाँ पे जो इम्प्लीमेंट किया जाता है, जो यहाँ पे कंटिन्यू चेक किया जाता है, वो किया जाता है ministry of housing and urban affair के द्वारा। Students, ministry of housing and urban affair के अलावा यहाँ पे क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया है जिसके द्वारा इस सर्वे को यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया जाता है। आपको पता होगा स्टूडेंट्स कि इंदौर नाम का जो शहर है, इंदौर नाम का शहर यहाँ पे एक क्लीन सिटी के रूप में उभरा है, पिछले 6 या 7 साल से कंटिन्यू टॉप कर रहा है इस सर्वे को। तो हमें पता होना चाहिए ऐसा कौन सा शहर है जो कंटिन्यू यहाँ पे टॉप कर रहा है। इसके अलावा 2016-17 के जो यहाँ पे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स भी आए हैं जिनको अच्छे से इम्प्लीमेंट किया गया है इंदौर के अंदर में। वहाँ पे बेसिकली जो कचरा है उसको सेग्रीगेट किया जाता है, जहाँ से जो बेसिकली जो एंट्री पॉइंट है वहीं से जो कचरा होता है उसको यहाँ पे सेग्रीगेशन सिस्टम काफ़ी अच्छा है। तो इस वजह से इंदौर यहाँ पे एक सक्सेस स्टोरी के रूप में उभरा है और उसने काफ़ी अच्छा काम किया है स्वच्छ सर्वेक्षण के रूप में। पिछले 6 या 7 साल से कंटिन्यू इस सर्वे को टॉप कर रहा है इंदौर नाम का जो शहर है मध्य प्रदेश के अंदर। तो ये जो सर्वे है Swachh Survekshan survey ministry of housing and urban affair and quality council of India के द्वारा कंडक्ट किया जाता है। स्टूडेंट्स, आपको पता होगा ministry of housing and urban affair ही वो मिनिस्ट्री है जिसके द्वारा जो हमारा सेंट्रल विस्टा का रीडेवलपमेंट जो प्रोजेक्ट है वो भी इसी मिनिस्ट्री के अंडर में किया जा रहा है। अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, next question is about the quality council of India से रिलेटेड है। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा यहाँ पे पूछा गया है कि ये गवर्नमेंट के द्वारा सेटअप की गई है। गवर्नमेंट के अलावा इसके जो इंडस्ट्रीज पार्टनर हैं, जैसे आप देखिए कि गवर्नमेंट का जो इंडस्ट्री पार्टनर कौन कौन से हैं, जैसे आप देखिए यहाँ पे गवर्नमेंट के जो इंडस्ट्री पार्टनर हैं जिसके अंदर अगर हम बात करें कि जो फिक्की है, जो CII है, इसके अलावा अगर हम बात करें जो SOCHAM है, ये सब जो इंडस्ट्रियल पार्टनर्स हैं उनके द्वारा इस काउंसिल को सेटअप किया गया है। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया का जो चेयरमैन है इसका अपॉइंटमेंट किया जाता है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। ये आपको पता होना चाहिए। जो यहाँ पे इसका जो चेयरमैन है उसका अपॉइंटमेंट किया जाता है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। Ministry of commerce and industry के अंडर में ये आती है जो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया है। गवर्नमेंट के द्वारा इसको डेवलप किया गया है। इसके साथ में उसके जो इंडस्ट्रियल पार्टनर्स हैं उनके द्वारा इसको स्टार्ट किया गया है, जिसके अंदर जो फिक्की है, जो फिक्की है, एसोचैम है, इसके अलावा CII है। तो ये हमारे जो इंडस्ट्रियल जो यहाँ पे ग्रुप हैं, जो एसोसिएशंस हैं, उनके द्वारा इसको स्टार्ट किया गया है। तो इसका ए ओनली वन ऑप्शन सही है, तो ए आंसर यहाँ पे होगा क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा। इसका जो चेयरमैन है वो अपॉइंट किया जाता है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, ना कि प्रेसिडेंट के द्वारा, ये आपको पता होना चाहिए। तो हमने यहाँ पे आज के जो डिस्कशन में क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में देखा, हमने स्वच्छ सर्वेक्षण के बारे में देखा जिसको इंदौर कंटिन्यू टॉप कर रहा है। इसके अलावा हमने यहाँ पे फोक पेंटिंग्स के बारे में देखा, उनसे एसोसिएटेड स्टेट्स के बारे में देखा, कलमकारी पेंटिंग के बारे में देखा, बनी ठनी के बारे में देखा, और मंजूसा आर्ट है जो आंध्र प्रदेश में ना होके बिहार के अंदर में है और कलमकारी आंध्र प्रदेश के रीजन में है। यहाँ हमको पता भी होना चाहिए कलमकारी के अंदर भी दो तरीके की स्कूल हैं जो डिफरेंट डिफरेंट स्कूल्स हैं जहाँ अलग अलग एरियाज़ के अंदर डेवलप हुई हैं। हमने पेंसिल पोर्टल के बारे में देखा, नो चाइल्ड लेबर से रिलेटेड है, और हमने यहाँ पे देखा सरोगेसी के बारे में। तो स्टूडेंट्स आज के क्विज में जो ये टॉपिक्स हमने डिस्कस किए हैं, इनसे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन आपको मिली हो उसको नोट डाउन कीजिए, उसको आप अपनी जो जहाँ पे आप नोट्स बनाते हो वहाँ पे लिखिए और उसको कंटिन्यू रिवाइज करते रहिए, कंटिन्यू हार्डवर्क करते रहिए। Thank you students, thank you very much.